चंपकपुर गांव में सब लोग खुशहाली से रहते हैं, पर एक दिन गांव के लोगों के गाय, भैंस आदि जानवर अचानक गायब होने लग जाते हैं। सब गांव वाले परेशान होकर चाचा टिंगू के पास जाकर उनको इस समस्या के बारे में बताते हैं। चाचा टिंगू से गांव वालों का दुख देखा नहीं गया और वो बोले, आप लोग चिंता मत करो, मैं भतीजे लंबू पहलवान के साथ गांव के बाहर जाकर देखता हूँ, शायद कुछ पता चल जाए। यह सुनकर गांव वाले वहां से अपने घरों को चले गए। थोड़ी देर बाद चाचा टिंगू ने भतीजे लंबू पहलवान को बुलाया और दोनों गांव के बाहर जाने लगे। गांव के बाहर पहुंचने पर चाचा को किसी बड़े जानवर के पैरों के निशान दिखाई दिए। निशान देखने के बाद चाचा टिंगू ने सोचा कि ये निशान किसी छोटे जानवर के नहीं हो सकते, ये तो किसी बड़े जानवर के लगते हैं। तब चाचा ने लंबू पहलवान से कहा, भतीजे आज रात हमें यही गांव के बाहर रुकना पड़ेगा। और दोनों शाम को अपने घर भोजन करने के बाद वापस गांव बाहर जाकर उस जानवर का इंतजार करने लगे। थोड़ी रात गुजरने के बाद चाचा टिंगू ने देखा कि आसमान में बड़ा सा जानवर उड़ता हुआ गांव की तरफ जा रहा था। तब चाचा बोले, भतीजे लंबू उठ जल्दी चल, हमें इसका पीछा करना होगा। दोनों उसके पीछे दौड़ने लगे। कुछ ही देर में वो ड्रैगन गांव के जानवरों के बाड़े में पहुंचकर वहां के जानवरों को मारकर खाने लगा। ये देखकर चाचा टिंगू बोले, भतीजे जानवरों को बचाओ। और भतीजा लंबू पहलवान जाकर ड्रैगन से लड़ने लगा। कुछ देर लड़ने के बाद वो ड्रैगन हवा में उड़ने लगा और वापस गांव के बाहर जाने लगा। ये देखकर चाचा बोले, चलो लंबू इसका पीछा करते हैं। पीछा करते करते उन्होंने देखा कि वो ड्रैगन गांव के बाहर की पहाड़ियों में जाकर कहीं गायब हो गया। तब चाचा टिंगू बोले, भतीजे अभी रात में इसका पीछा करना ज्यादा खतरनाक होगा, हम कल सुबह दोबारा आकर इन पहाड़ियों में इसका ठिकाना ढूंढेंगे। अब अगली सुबह दोनों चाचा भतीजे ने गांव वालों को जाकर सारी बात बताई और वो सारे गांव वाले मिलकर उस ड्रैगन को मारने के लिए उनके साथ जाने की जिद करने लगे। तब चाचा ने सबको बोला, ड्रैगन को मारने के लिए मेरा भतीजा लंबू पहलवान ही काफी है, आप लोग चिंता मत करो, आज उस ड्रैगन का काम तमाम हो जाएगा। और दोनों जंगल में होते हुए पहाड़ों में पहुंचे। वहां उन्होंने देखा कि ड्रैगन सो रहा था। तब चाचा बोले, भतीजे यही सही मौका है इसको उठाकर पटकने का। और लंबू पहलवान जाकर के ड्रैगन को मारने लगा। ड्रैगन भी उसके ऊपर आग बरसाने लगा। तब लंबू पहलवान भी कहाँ कम था, उसने भी पूरा जोर लगाकर ड्रैगन से लड़ाई की और अंत में उसको मार गिराया। दोनों चाचा भतीजे ड्रैगन को गाड़ी में पटककर गांव में ले आए और गांव वालों ने जैसे ही ये नज़ारा देखा तो सारे गांव वाले मिलकर नाचने लगे और सबने चाचा जी को धन्यवाद किया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।